नमस्कार, इस वीडियो में हम डिटेल के साथ कवर करने वाले हैं yuva kabaddi Tamil Nadu का सैंतीस नंबर मैच जो खेला जाएगा pks और drs के बीच में। पूल बी का जो मैच होगा शानदार मैच होगा। पूल ए के मुकाबला में ड्यूरेशन जाएगा दस मिनट ज़्यादा, ठीक है, नोटिस कीजिएगा। और आज का मैच बहुत ज़्यादा डिटेल के साथ हम कवर करने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म, प्लेयर पोजीशन और स्टैट्स स्टार्टिंग सेवन के साथ बनाएंगे दोस्तों आपके लिए एक शानदार विनिंग टीम। तो वीडियो में डिटेल में जाने से पहले मुझे जरूर ज्वाइन कीजिएगा भाई टेलीग्राम के ऊपर, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि ऐसे मैचेस में अक्सर लाइनअप में बहुत ज़्यादा चेंजेस कर दिए जाते हैं। तो फाइनल और फर्स्ट एड आपको मिलेगा ओनली ऑन हमारे टेलीग्राम के ऊपर। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ से ज्वाइन कीजिएगा। और साथ में ज्वाइन कीजिएगा मुझे यूट्यूब चैनल के ऊपर। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हुए वीडियो में आगे बढ़िएगा, अपने भाई को मोटिवेट करते हुए। तो आज के मैच में पीके स्पोर्ट्स आपको थोड़ा सा बेहतरीन नजर आएगा डिफेंस के चलते। जेटी बाई डिफेंस के चलते काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब तक उनतीस टैकल टोटल की है इसने एक मैच में, सोलह टैकल इसकी सक्सेसफुल जा रही है। पचपन प्रतिशत का इसके बाद टैकल स्ट्राइक रेट जा रहा है डिफेंस में। रेड में चलते उनतालीस प्रतिशत का स्ट्राइक रेट है इसके पास, अठतीस में से बारह रेड ये सक्सेसफुल कर रही है। और अब तक एक मैच खेला है, पहला मैच वॉन करने के बाद थोड़ा सा हाई कॉन्फिडेंस के साथ आपको डेफिनेटली खेलती नजर आएगी। वहीं दुरानी सिंघम का बात करें तो आजे टीम भाई ये काफ़ी बेटर है अपनी रेड के चलते, इकसठ प्रतिशत का इसके पास रेड में स्ट्राइक रेट आ रहा है और वहीं बत्तीस प्रतिशत टैकल स्ट्राइक रेट कर रही है। मतलब ये दोनों पक्ष आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलेगी, बट थोड़े से ज़्यादा इसके पास रेडर अच्छे आ जाते हैं। डिफेंस में इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको आगे चल के बताएंगे। ये दो मैच खेल रही है, एक विन कर रही है, एक मैच इसका लॉस में जा रहा है। काफ़ी अच्छी टीम है, दोनों टीमें काफ़ी अच्छी हैं। तो आज आपको भाई आज ज़्यादा मैचेस के लिए, ज़्यादा लीग के लिए डबल साइडेड खेलना है। और प्लेयर्स के बारे में आगे चल के बताएंगे। स्टार्टिंग सेवन का बात कर लेते हैं यहाँ से। तो drs के पास आपको एक बढ़िया स्टार्टिंग सेवन देखने को मिलेगा, जिनमें एस मुरुगेशन आपको बिल्कुल मिडल में डिफेंस करते नजर आएंगे। एम कृष्ण खेलेंगे लेफ्ट कवर के ऊपर और राइट एंड पर डिफेंस करेंगे डेवल इलेंगो। और इन इसी के साथ अगर लेफ्ट का कॉर्नर देखें तो ये होगा भाई गणेश कुरियप्पा के पास में, ठीक है। और राइट साइड पर नजर डालें तो अरुण जयपाल कवर पर खेलने वाले हैं, राइट एंड पर खेलेंगे बी मिथालियागन और इसी के साथ जो कॉर्नर होगा वो स्टेफन मॉसेस के पास में होगा, ठीक है। और राइट साइड से भाई यहाँ से रेड करेंगे मैथेगन और डेविड इलेंगो करेंगे लेफ्ट साइड से रेड। न्यूट्रल होकर खेलते हैं मुरुगेशन, ठीक है। ये राइट से भी रेड कर सकते हैं, लेफ्ट से भी कर लेते हैं, क्योंकि ये न्यूट्रल रेडर्स आएंगे। और इसके पास जो बढ़िया प्लेयर हैं भाई वो इसके रेडर हैं, क्योंकि यहाँ से डेविड इलेंगो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेडर हैं। और इनका अगर रेड का स्ट्राइक रेट देखें तो तिरसठ प्रतिशत का जा रहा है। वहीं माथिया लेगन का देखें तो ये भी तिरसठ का कर रहे हैं। मतलब दोनों साइड से आपको ये बेनिफिट देने वाले हैं। रेडर बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि drs का जो स्ट्रॉन्ग पक्ष है वो इसके रेडर है भाई। इसके बाद भाई मुरुगेशन जो टैकल में भी एक आधी टैकल कर देते हैं, रेड में जो भाई चौरंजा प्रतिशत का tackle sorry raid strike rate दे रहे हैं, टैकल में बीस प्रतिशत। मतलब अगर ये दस रेड करते हैं तो छः रेड इनकी सक्सेसफुल आएंगी। तो ये तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे भाई आपके लिए। मैं थोड़ा सा आपको और क्लियर कर देता हूँ।
ये तीनों प्लेयर भाई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। तीनों में से किसी एक को भी मिस मत कीजिएगा अगर तीनों आते हैं यहाँ से स्टार्टिंग सेवन में। और डिफेंस में देखें तो यहाँ से करियप्पन जे इंपॉर्टेंट बनेंगे आपके लिए और कवर पर अरुण जयपाल, ठीक है, जे इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। तो ये दोनों डिफेंस में काफ़ी अच्छे हैं। और स्टेफन मोसेस और कृष्ण ये दोनों रिस्की प्लेयर हैं भाई, किसी एक को आप रिस्की टीम में डाल सकते हैं, दोनों को सेम टीम में ट्राई मत कीजिएगा। और बाकी की बातें क्लियर करेंगे आपके साथ टीम बनाते हुए। और अभी बात करते हैं पीके स्पोर्ट स्पोर्ट्स फाउंडेशन की टीम के बारे में। इसके लिए भाई बिल्कुल मिडल में योगानाथन आपको खेलते नजर आएंगे, रंजीत खेलने वाले हैं लेफ्ट कवर के ऊपर और लेफ्ट इन पर डिफेंस करेंगे पीजी गोपाल। बाशीकरण जुबराज खेलने वाले हैं भाई यहाँ से लेफ्ट कॉर्नर के ऊपर। राइट साइड पर नजर डालें तो यहाँ से पी रमन आ रहे हैं राइट कॉर्नर के ऊपर, राइट हैंड पर डिफेंस करेंगे जाया जाया कैंथ और गौतम आ रहे हैं भाई कवर के ऊपर राइट साइड, ठीक है। तो आज आपको कॉम्बिनेशन स्टार्टिंग सेवन में देखने को मिल जाएगा। अगर पीके स्पोर्ट कोई चेंजेस करती है उसका अपडेट आपको फाइनली टेलीग्राम पर मिलेगा। और एक बार और बता दूं कि भाई अगर कोई प्लेयर सब्स्टिट्यूट की पिक में जाता है, मान लीजिए रंजीत को सब्स्टिट्यूट में रखा जाता है, इनकी जगह पर जो प्लेयर रिप्लेस होगा वो इनकी पोजीशन पर खेलेगा, ठीक है। और इस इस टीम के लिए लेफ्ट से रेड करने वाले हैं पीजी गोपाल और राइट से करेंगे जाया कैंथ और राइट से रेड करते हैं योगानाथन, ठीक है। ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। अभी बात करते हैं स्टैट्स के बारे में। ये टीम डिफेंस में काफ़ी अच्छी है, इसके चारों कॉर्नर आप देख सकते हैं। कवर पर देखेंगे तो रंजीत खेल रहे हैं जिनके पास बासठ प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट है और यहाँ से वेस्करण को देख सकते हैं पैंतालीस प्रतिशत के टैकल के साथ खेलेंगे लेफ्ट कॉर्नर के ऊपर। और राइट साइड देखें तो रमन खेल रहे हैं बयालीस के टैकल के साथ और गौतम खेल रहे हैं कवर के ऊपर पचास के टैकल के साथ, ठीक है। मतलब डिफेंस में ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कवर तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और उसी के साथ अगर दोनों कॉर्नर देखेंगे तो ये भी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। यहाँ से भी आपको कम से कम तीन टैकल देखने को मिल जाएंगी। रेड में ये टीम खास नहीं है तो रेडर अगर आप नहीं लगाना चाहते तो यहाँ से आप योगानाथन को ज़्यादा मौका दे सकते हैं क्योंकि ये टैकल भी काफ़ी अच्छी करती हैं। चार टच लेते हैं तो दो टैकल इनका पक्का देखने को मिलेगा। और वहीं अगर रेडर का बात करें तो याया खान सैंतीस प्रतिशत के टैकल रेड स्ट्राइक रेट के साथ खेल खेल रहे हैं अब तक। और पीजी गोपाल का देखें तो ये तीस पर है भाई, ठीक है। मतलब दोनों में से आप किसी एक को रख सकते हैं। रेड ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है इस टीम का, डिफेंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। तो अभी बात करेंगे दोस्तों विनिंग टीम के बारे में। चलिए सीधा ले चलता हूँ आपको एप्लीकेशन के ऊपर। तो दोस्तों अभी बात करने वाले हैं यहाँ से हम विनिंग टीम के बारे में। तो आज अगर देखेंगे तो दोनों टीमें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, हर सेक्शन में दोनों टीमों के पास बढ़िया प्लेयर है भाई, ठीक है। तो यहाँ से मैं आज डबल साइडेड खेलने वाला हूँ। डिफेंस में बात करें तो तीन प्लेयर मैं पिक करूंगा क्योंकि पीकेएस डिफेंस में काफ़ी अच्छी है। इसके मैं यहाँ से वेस्करण को लेने वाला हूँ और पी रमन आ रहे हैं, ये कॉर्नर के प्लेयर हैं भाई, दोनों मिलकर आपको तीन टैकल से ऊपर का देने वाले हैं आज के मैच के लिए। जाया पाल है भाई, ये अच्छे पुशिंग ऑल आउट के लिए जाने जाते हैं, तो ये तीन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे आपके लिए, बढ़िया प्लेयर हैं, किसी को भी मिस मत कीजिएगा।
ऑलराउंडर का बात करें तो मथियाला को लेने वाला हूँ, अकेले मैं इनको ट्राई करूंगा, आप ऑप्शन में इनके साथ किसी को भी रख सकते हैं अगर आप कम रेडर ट्राई करने वाले हैं। फिलहाल रेडर का बात कर लेते हैं, योगानाथन आ रहे हैं, पीकेएस रेड में भी काफी अच्छी है, तो पीसी गोपाल खेलेंगे भाई, जे डिफेंस भी काफी अच्छा कर लेते हैं क्योंकि इनका पोजीशन आपको मालूम है, मैं ऑलरेडी आपको क्लियर कर चुका हूं। और ड्राइवर लेंगो खेलेंगे, इनका रेट एच आपको भाई इजिली आठ प्लस का मिल जाएगा देखने को। तो आज के मैच में अगर आप खेलने वाले हैं एसएल और हेड टू हेड के लिए तो गोपाल के साथ आप एलेनो को कैप और बीसीबी ट्राई कर सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करेगा, ठीक है। आप दोनों में से किसी एक को कैप और बीसीबी ट्राई कर सकते हैं, दोनों को भी उल्टा ट्राई कर सकते हैं हेड टू हेड एसएल के लिए। ग्रैंड लीग के लिए आप योगानाथन को कैप ट्राई कर सकते हैं क्योंकि इसे काफी ज्यादा बढ़िया है। इनके साथ आप मथियाला को मौका दे सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए, जहां पर आपको कंपटीशन नजर आएगा तो जे कैप काफी ज्यादा काम करेंगे। वेस्करन को रख सकते हैं और रमन को रख सकते हैं क्योंकि जयपाल थोड़े से कॉमन कैप्टन आएंगे, इनको लगाने का ज्यादा फायदा नहीं है ग्रैंड लीग के लिए। तो बाकी ऐसे प्लेयर आप ट्राई कर सकते हैं जिन्हें लोग टीम में ट्राई करें बट कैप बनने के चांसेस बहुत ज्यादा कम हो। तो ये होगा दोस्तों आज का हमारा फाइनल प्रेडिक्ट टीम। अगर कोई चेंजेस हो जाता है तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल।